नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। देश के अलग अलग हिस्सों से आतंकियों की गिरफ्तारी ने एक बार फिर सुरक्षा संबंधी चिंताओं को बढ़ा दिया है। हाल में दिल्ली पुलिस ने मुंबई, रायबरेली, प्रयागराज, लखनऊ और दिल्ली से छः आतंकियों को दबोच कर देश को बड़े संकट से बचा लिया। पुलिस का दावा है कि ये आतंकी त्योहारों से पहले दिल्ली, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में कई जगह विस्फोट करने की तैयारी में थे। इसके अलावा कई राजनेताओं की हत्या की साजिश का भी पता चला। इससे यह तो साफ हो गया है कि भारत में एक बार फिर बड़े पैमाने पर अशांति फैलाने की साजिश रची जा चुकी है। आतंकी बस मौके की तलाश में थे। अगर पुलिस समय रहते इन्हें नहीं पकड़ती तो किसी भी दिन मुंबई बम कांड जैसी तबाही देखने को मिल सकती थी। हालांकि गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, त्योहारों व अन्य विशेष अवसरों पर देश को दहलाने की कोशिशें पहले भी होती ही रही हैं, लेकिन पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों की सतर्कता आतंकियों के मंसूबों को नाकाम करती रही है। ज़्यादा चिंता की बात यह है कि हाल में पकड़े गए आतंकियों के तार पड़ोसी देश पाकिस्तान से जुड़े होने की बात सामने आई है। पुलिस का दावा है कि ये सभी आतंकी पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के इशारे पर अपने मिशन को अंजाम देने में लगे थे। गौरतलब है कि भारत में आतंकवाद फैलाने में पाकिस्तान की भूमिका किसी से छिपी नहीं है।
आतंकियों ने पुलिस के सामने जो कुछ कबूला है, उसके बाद कोई संदेह नहीं रह जाता है कि पाकिस्तान ने एक बार फिर मुंबई बम कांड जैसी वारदात को अंजाम देने की साजिश रच डाली है। पूछताछ में यह खुलासा चौंकाने वाला है कि आईएसआई काफ़ी समय से भारत में बड़े हमलों को अंजाम देने की तैयारी में है। इसके लिए वह अंडरवर्ल्ड का इस्तेमाल कर रही है। आतंकी हमलों के लिए आईएसआई ने आतंकियों को प्रशिक्षण भी दिया है। पुलिस का दावा है कि पकड़े गए आतंकियों में से दो ने तो प्रशिक्षण लेने के लिए पाकिस्तान जाने की बात भी बताई। पूछताछ में ही यह खुलासा भी हुआ कि इन हमलों के लिए पैसा और हथियार मुहैया कराने का जिम्मा दाऊद इब्राहिम के भाई अनीस के एक करीबी व्यक्ति को सौंपा गया था। ऐसा नहीं है कि आईएसआई पहली बार ऐसी साजिशें रच रही है। इतिहास गवाह है कि पिछले तीन दशक से भी ज़्यादा समय से सीमा पार आतंकवाद से लेकर उन्नीस सौ बानवे के मुंबई बम कांड, मुंबई पर आतंकी हमले, भारत की संसद से लेकर महत्वपूर्ण सैन्य ठिकानों पर आतंकी हमलों तक की साजिश को अंजाम आईएसआई और पाकिस्तानी सेना ने ही दिया। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर भी वीडियो के डेली dictation और PDF फाइल पा सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।